सिंधरी शेतर के पाईला कल्ला सरहद में सुमवार को मुखबिर की सूचना के आधार पर स्पेशल टीम सिंधरी पुलिस और आर्जीटी नगर्थान अधिकारीन नाकाबंदी के दोरान एक ट्रक से 9 किवंटल 89 किलो डोडा पोस्त बरामत करने में सफलता प्राप्त की ट्रक में सिमेंट के कट्टों के नीचे डोडा पोस्त छुपा कर रखा गया था पुलिस ने इस मामले में चालक और खलासी को भी गिरफतार किया है सिंधरी से कैलाशपुरी गोस्वामिक रिपूर्ट मादिक पदर्तों के खिलाब सोंबार को बार में पुलिस ने बड़ी कारवई को इंजाम दिया है पुलिस के और से नाका बंदी कर एक ट्रक में सिमेंट के साथ रखा गया 999 किलो डोडा पोस्त पकड़ में सफलता हासित की है पुलिस ने एक आरवई सिंद्री छेतर के पायला कला में की सिंद्री छेतर के पायला कला सरहत में मुक्बीर की सुचना के अधापर सोंबार को इस पेसल टीम सिंद्री पुलिस और आज़ेटी नगर थानादीकारी के नितरतों में नाका बंदी की गई इस दोरान पुलिस न एक ट्रक में 9 क्विंटल 89 किलो डोडा पोस्त बरामत किया आज एटी थानादी कारी भाकराराम के अनुशार सूचना मिलने पर नाकबंदी के दोरान सिमेंट से भरे ट्रक को रोकने पर साथ खलाशी और चालक से कूचतास की गई उस्तास में उनकी बातों पर संदे हुआ इस पर ट्रक की तलास ली गई तो सिमेंट के गटों के बीच प्लास्टिक के बोरे में 999 किलो डोडा पोस्त रखा हुआ था इस पर पुलिस न सरली गाउन रिवासी ट्रक चालक अमपरकास पुत्र अमेदा राम अखालाशी शुरिश कुमार पुतर बाबू राम को गिरतार किया पुलिस जिला आड़ में की सुचना पर एक ट्रक दोड़ा से भरी आने की थाना सिंदरी पर प्राप हुई थाना दीकरी के आउकास दोने से स्पिसाप के आधिया सानुसा मैं भागराम में शित्रो आरजिती सिंदरी थाना पहुंचा थाने का कारिबार ग्रेंट कर सुचना अनुसा पाइला सोकीप के पास मैं जाबता के नाकाबंदी की दो वेक्ति स्वार मिले जिन्द को रोकर चेक किया तो एक के नाम अपना ओंपर कास दूसरे नहीं शुरीश बताया गाड़ी को चेक किया तो प्रेक मैं सिमेंट के उपर 45 एक और पोस्ट्रोडा के भरेंदी जो तोल करने पर करीब पौने दस मिंटर वजिनी हुए दोद् जा जा रहा है